जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में मेंशन करा था कि आपके लिए अमेजन एसोसिएट का एक सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा, क्योंकि इसका प्रोसेस थोड़ा लंबा होता है। तो आज की वीडियो में मैं बताऊंगा पूरे स्टेप्स आपको क्लियर करूंगा और साथ ही साथ आपको बताऊंगा क्या-क्या आपको डिटेल्स भरनी है, क्या प्रिकॉशन लेनी है, क्या-क्या डिटेल्स यहाँ पर इंपॉर्टेंट होता है, क्या डालना चाहिए, क्या नहीं डालना चाहिए। और साथ ही साथ अंत में आपको मेरी अर्निंग रिपोर्ट भी देखने को मिलेगी, क्योंकि बहुत सारे लोग थे ऐसे जो जानना चाहते हैं कि अर्निंग रिपोर्ट, और ऐसा माना जाता है कि अगर आप अर्निंग रिपोर्ट दिखा देते हो तो थोड़ा एक तरह से माइंडसेट लोगों का चेंज हो जाता है और उन्हें लगता है कि ये जो चीज़ें बता रहा है वो रियल है। वेल, मैं आपको दिखाऊंगा बट अंत में नहीं दिखाऊंगा, कहीं वीडियो के एक बीच में आपको दिखाऊंगा। सो वीडियो आपको पूरी देखनी पड़ेगी। सो जैसा कि आपको पता है कि मेरा ऑलरेडी अमेजन एसोसिएट में अकाउंट है, तो मैं इसके लिए एक टेम्प्रेरी ईमेल आईडी से पूरा प्रोसेस आपको समझाऊंगा और बताऊंगा कि कैसे ईच ईच स्टेप्स में मैंने क्या-क्या डिटेल्स फिल आउट की है और क्या आपको करना चाहिए। सो, इंतजार किस बात का, लेट्स मूव ऑन। सो हम आ गए अपने ब्राउजर पर। यहाँ पर सबसे पहले आपको सर्च कर लेना है अमेजन एसोसिएट्स, ठीक है। अमेजन एसोसिएट्स सर्च करके आपको गूगल में जो पहला रिजल्ट आएगा उसी से आपको उसकी वेबसाइट पर चले जाना है। वैसे आप इसकी वेबसाइट जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहाँ से भी जा सकते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन वाले लिंक पर डायरेक्टली क्लिक करिए, वहाँ पर चले जाइए। वेल, ये अमेजन एसोसिएट की वेबसाइट है affiliate dash program dot Amazon dot in. सीधे हम इस पर क्लिक करते हैं और उनकी वेबसाइट पर चले जाते हैं। अगर आप ऑलरेडी अमेजन पर लॉगिन है तो आपको यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिंपली आपको साइन इन करना पड़ेगा। वेल, मैं आपको step by स्टेप्स बता रहा हूँ और ऑलरेडी मेरे पास अमेजन एसोसिएट का अकाउंट है पहले से, तो मैं अपने अकाउंट से तो आपको बता नहीं पाऊंगा, इसलिए मैं एक टेम्पररी ईमेल आईडी यूज करने वाला हूँ। टेम्पररी ईमेल आईडी के लिए मैं यूज करता हूँ website ten minute email, okay. आप भी इसे यूज कर सकते हैं, बहुत सारे ओकेजन में ये काफ़ी कारगर होता है। तो ये टेन मिनट ईमेल आपको दस मिनट के लिए एक टेम्पररी ईमेल दे देता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मुझे एक टेम्पररी ईमेल मिल गया है। यहाँ पर इनबॉक्स सेक्शन भी है और यहाँ पर टाइमर स्टार्ट हो गया। आप ज़रूरी नहीं है कि ये दस मिनट के लिए ही होगा, आप इसे प्लस टेन मिनट्स और बढ़ा भी सकते हैं अगर आपको लगता है कि कुछ चीज़ें अभी तक नहीं आई है मेल में। वेल, हम इसको कॉपी कर लेते हैं। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर साइन अप करेंगे, क्योंकि मेरे पास अमेजन का अकाउंट नहीं है अभी, तो मैं इसे साइन अप करूंगा अपने इस वाले ईमेल अकाउंट से। अब मैं सबसे पहले यहाँ पर एक अमेजन अकाउंट क्रिएट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर क्रिएट योर अमेजन अकाउंट पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर क्विकली मैं सारे डिटेल्स भर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि मेरा ऑलमोस्ट अकाउंट क्रिएट हो गया है और मुझे बस ईमेल को वेरीफाई करना है। वहाँ पर एक ओटीपी आया होगा, तो मैं अपने टेम्प्रेरी ईमेल वाले वेबसाइट पर जाता हूँ, यहाँ पर चेक करूँगा तो मुझे एक ईमेल आ चुका है। अब हम इसे क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक ईमेल आईडी आ गया है। अब मुझे इसे वेरीफाई करना है, तो ये वाला मैं कॉपी कर लेता हूँ पिन और मैं वहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ जस्ट। अब क्रिएट योर अकाउंट पर क्लिक करते हैं। सो, मेरा अकाउंट अब क्रिएट हो गया है। अब मैं अमेजन एसोसिएट की वेबसाइट पर डायरेक्टली चला गया हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अमेजन एसोसिएट का इन्फॉर्मेशन फिल आउट करने का पेज ओपन हो गया है। अब आपको यहाँ पर नेम फिल आउट करना है जो कि आपके अपने बैंक अकाउंट में हो, क्योंकि आपको in future bank account add करना है और उसमें वही नाम होना चाहिए। अगर ये नाम दोनों मैच नहीं करेंगे तो आप अपना बैंक अकाउंट उसमें ऐड नहीं कर सकते हैं। इसलिए आप जो भी नाम यहाँ पर डाल रहे हैं वो ओरिजिनल होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ अपना नाम। और मैं टेम्पररी चीज़ें बता रहा हूँ तो मैं यहाँ पर कुछ ऐसी रैंडम चीज़ें फिल आउट कर देता हूँ। सिटी में आ, मैं अब ये जो नेक्स्ट पेज ओपन हुआ है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें ही आपको वो डिटेल्स फिल आउट करने कहाँ पर आप प्रमोट करने जा रहे हैं। जैसा कि अगर आपकी कोई वेबसाइट है तो यहाँ पर आपको वेबसाइट यहाँ पर डिटेल डाल देना है, इसमें ऐड कर देना है। उसी तरह आपका कोई टेलीग्राम चैनल है तो यहाँ पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक डाल देना होगा। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक कुछ ऐसा होता है, तो ये टेलीग्राम चैनल का एक लिंक हो गया रैंडम। अब आपके पास कोई यूट्यूब चैनल है तो यूट्यूब चैनल का भी आपको डिटेल डाल देना चाहिए यहाँ। जैसे मेरा यूट्यूब चैनल है तो मैं यहाँ पर डिटेल डाल देता हूँ, तो यहाँ पर ये यूट्यूब चैनल का डिटेल हो गया। ये ऐसी और भी बहुत सारी डिटेल आप डाल सकते हैं जहाँ पर भी आप प्रमोट करना चाहते हैं। अगर आपका कोई फेसबुक पेज है तो फेसबुक पेज को भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ये सारे डिटेल्स पर जितना भी आपका जो सोर्स है ना, जहाँ से आप ट्रैफिक जनरेट करने वाले हो, सारा डिटेल आपको यहाँ पर फिल आउट करना है। कुछ भी आपको मिस नहीं करना है, क्योंकि अगर अमेजन ने डिटेक्ट कर लिया कि आप कुछ अननोन सोर्स से अपना ट्रैफिक जनरेट कर रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा चांसेज है कि आपका अकाउंट टर्मिनेट हो गया विदाउट एनी इन्फॉर्मेशन। तो ये चीज़ों का बहुत ध्यान रखना होता है। अब आप यहाँ पर डिटेल फिल आउट कर दिए हैं। अगर आपके पास कोई मोबाइल एप्लीकेशन है तो आप यहाँ पर एप्लीकेशन का डिटेल डाल सकते हैं। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट पेज में आपको कोई स्टोर आईडी सेलेक्ट करनी है तो आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं एक कोई ऐसी रैंडम वर्ड्स डाल देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपका वेबसाइट लिस्ट ऑलरेडी अपडेटेड है। अब आपको थोड़ा बहुत बताना पड़ेगा अपनी वेबसाइट के बारे में, मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में। तो मैं यहाँ पर बता देता हूँ माई वेबसाइट। तो मैं यहाँ पर छोटा सा डिटेल डाल दिया हूँ अपनी वेबसाइट के बारे में कि ये डील्स एंड कूपन्स वाला वेबसाइट है। जो भी चीज़ आप डाल रहे हो वो एकदम करेक्ट होना चाहिए, क्योंकि जो अमेजन है वो पर्सनली वेरीफाई करता है, कोई इसका सॉफ्टवेयर नहीं है। ये पर्सन, एक पर्सन जो होता है उनका कंसर्न पर्सन, वो वेरीफाई करता है। चीज़ों को बहुत क्रिटिकली देखते हैं। तो सारी चीज़ आप क्लियरली मेंशन करो, जो भी सही है वही मेंशन करो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कोई टॉपिक सेलेक्ट करना है कि किस टॉपिक से रिलेटेड है आपका वेबसाइट। तो आप कोई भी जो भी टॉपिक से रिलेटेड आपका वेबसाइट है आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। इसी तरह आपका कोई सेकंड टॉपिक रखना चाहते हैं यहाँ पर रख सकते हैं। अगर आप कोई अनदर टॉपिक ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऐड अनदर टॉपिक ऑप्शन है, यहाँ पर और भी टॉपिक आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टाइप ऑफ अमेजन आइटम्स जो भी आप प्रमोट करना चाहते हैं यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं जनरली क्या करता हूँ, सारे को सेलेक्ट करके रखता हूँ क्योंकि मैं सारे प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहा हूँ। ओके, अब आपका किस टाइप का वेबसाइट है, तो यहाँ पर आपको कुछ ड्रॉप डाउन मिल जाते हैं। यहाँ पर आप यहाँ पर कूपन से डील्स वेबसाइट डाल सकते हैं, अगर आपको कूपन से डील्स वेबसाइट है तो। अगर कोई अदर वेबसाइट है तो वो भी डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर भी आप अनदर टाइप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने पहले बताया था। नीचे अब आपको जो मोनिटाइजेशन करना है, आपका मोनिटाइजेशन और ये ट्रैफिक कैसे जनरेट हो रहा है, कौन से सोर्स से जनरेट हो रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबली आप सारे ऑप्शन को इनेबल करके रखो ताकि कभी डिफ़िकल्टी ना हो। क्या है कि होता है बहुत बार कि आप किसी और सोर्स से भी जनरेट करने लगते हो बाद में, तो ऐसे कभी डिफ़िकल्टी ना हो अमेजन की तरफ से, इसलिए सारे ऑप्शन को ही इनेबल करके रखो। अब आप कैसे अपने वेबसाइट और एप्लीकेशन को यूटिलाइज करते हैं इनकम जनरेट करने के लिए, तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आपको सिलेक्ट करना है अमेजन एसोसिएट्स, क्योंकि अगर आपके पास अदर कोई ट्रैफिक है तो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। अगर केवल अमेजन एसोसिएट से ही आप अर्निंग कर रहे हैं तो यहाँ पर अमेजन एसोसिएट मेंशन कर दिया। अगर आप गूगल एडसेंस वगैरह भी यूज करते हैं तो वो भी यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। अगर आप अनदर टॉपिक ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर अगेन ऐड अनदर वाला ऑप्शन है। तो अब जो नेक्स्ट ऑप्शन है कि आप लिंक कैसे बिल्ड करते हैं, तो यहाँ पर आप मैनुअली टेक्स्ट एडिटर करके लिंक बिल्ड करते हैं या एच टी एम एल कर से, ये कोई भी ऑप्शन यहाँ पर फिल कर दीजिए, कोई ऐसा मैटर नहीं करता है, या अदर भी डाल सकते हैं, ठीक है। आपके वेबसाइट या एप्लीकेशन या पेज पर कितने व्यूअर्स आते हैं एवरेज, मंथली एवरेज, तो आप यहाँ पर एक एवरेज मेंशन कर, अगर आपका स्टार्टिंग है तो लेस देन 500 होगा, अगर आप बीच में है तो 5000 से न कम होगा, और अच्छा है तो आप यहाँ पर मेंशन आउट कर सकते हैं, ठीक है। अब आपका जो प्राइमरी रीजन है अमेजन एसोसिएट प्रोग्राम ज्वाइन करने का वो क्या है, आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाते हैं। आपको मोनेटाइज करना है वेबसाइट को या कुछ और आपको फिल आउट करना है तो यहाँ पर कर सकते हैं। अगर कुछ अदर है तो यहाँ पर अदर का क्लिक करके वहाँ पर आप डिटेल फिल कर सकते हैं। अगर केवल मोनेटाइज करने के लिए यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर क्लिक कर लीजिए। अब यहाँ पर ये सिंपल सा क्वेश्चन है कि आपने अमेजन एसोसिएट के बारे में कहाँ से सुन रखा था, तो कोई भी आप ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्ट करिए, ऑनलाइन सुना है या वर्ड ऑफ माउथ या अमेजन वेबसाइट से ही सुना है, तो कोई भी ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्ट कर दीजिए। अब आपको यहाँ पर जो कैप्चा है उसे इंटर कर देना है और उसके बाद हम प्रोसीड करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करके नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक कॉन्ग्रेचुलेशन इन्फॉर्मेशन आ गया है कि आपका अमेजन एसोसिएट अकाउंट क्रिएट हो गया है और आपका एसोसिएट आईडी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको नीचे मिल जाता है कि पेमेंट एंड टैक्स इन्फॉर्मेशन डालने का ऑप्शन, और ये वाला ऑप्शन आप बाद में भी फिल आउट कर सकते हैं क्योंकि मिनिमम जो है ना 1000 के नीचे आपको अमेजन पे नहीं करेगा और मिनिमम दो महीने लगते हैं उसको पहला पेमेंट देने में। अगर आपको अभी अगस्त का पेमेंट चाहिए तो अगले दो महीने बाद आपको उसका पेमेंट मिलेगा, क्योंकि अमेजन का कुछ ये पॉलिसी है कि दो महीने बाद ही देता है, क्योंकि इस दौरान में जो भी प्रोडक्ट्स आई थी रिटर्न वगैरह जो भी करना होता है लोग कर लेते हैं, उसके बाद फाइनलाइज हो जाता है कि आपका ये प्रोडक्ट वो बंदा रख रहा है तो उसका कमीशन आपको मिल जाएगा। ओके, हम इसे लेटर में छोड़ देते हैं। और हाँ, आपको जब ये डिटेल फिल आउट करनी होगी ना तो यहाँ पर आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, अपना अकाउंट अपने नाम पर होना चाहिए, जो बैंक अकाउंट है वो आपके खुद के नाम पर होना चाहिए, तब आप वहाँ पर डिटेल्स फिल आउट कर सकते हैं, नहीं तो वो ऑटोमेटिक आपका अकाउंट है ना वो एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, वो डिटेल्स एक्सेप्ट ही नहीं करेगा अमेजन। सो अब हम चलते हैं अमेजन के वेबसाइट पर। अब आप जैसे ही वेबसाइट पर जाओगे आपको एक ये साइट स्ट्रिप देखने को मिल जाएगा और ये साइट स्ट्रिप केवल डेस्कटॉप वेबसाइट में ही मिलता है। अगर आप मोबाइल एप्लीकेशन ओपन करोगे तो आपको ऐसी कोई साइट स्ट्रिप नहीं देखने को मिलेगी। तो में कोई लिंक क्रिएट करना है तो आपको ब्राउजर में जाके उसे डेस्कटॉप मोड में ओपन करके ही ये वाला साइट स्ट्रिप वाला ऑप्शन मिलता है। यहीं से आप अमेजन का एफिलिएट लिंक क्रिएट कर सकते हैं। चलिए हम कोई प्रोडक्ट पर चले जाते हैं, लाइक ये वाला एक प्रोडक्ट हो गया। अब आपको इसका एक एफिलिएट लिंक क्रिएट करना है तो यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, टेक्स्ट, इमेज और टेक्स्ट विथ इमेज। तो टेक्स्ट वाला जो फॉर्मेट है ये आप यूज कर सकते हैं कहीं पर भी, टेक्स्ट प्लस इमेज जनरली ये जो है ना ब्लॉग्स में लोग यूज करते हैं, वहाँ पर इमेज के साथ प्राइसिंग वगैरह डिटेल्स आ जाती है। तो हम केवल यहाँ पर आपको टेक्स्ट वाला ऑप्शन क्लिक करके दिखाते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके स्टोर आईडी और ट्रैकिंग आईडी से कनेक्टेड एक आपका एफिलिएट लिंक क्रिएट हो गया है। ये शॉर्ट लिंक है, अगर आप चाहते हैं फुल लिंक तो फुल लिंक भी आपको मिल जाती है और शॉर्ट लिंक मिल जाती है। जनरली शॉर्ट लिंक बेटर होता है, तो शॉर्ट लिंक आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। आप कहीं पर भी जो भी आपका ट्रैफिक सोर्स है वहाँ पर पेस्ट करके इस प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। सो ये सारी प्रोसेस थी। और अगर आपको अपनी अर्निंग को चेक करना है तो यहाँ से ही आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है अर्निंग वाला। यहाँ पर सिंपली आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली एसोसिएट अकाउंट पर चले जाएंगे, वहाँ पर आपका अर्निंग रिपोर्ट ओपन हो जाएगा और आपको पर डे का अर्निंग रिपोर्ट मिल जाता है बारह बजे। अगर आज का जो भी अर्निंग हुआ है वो आपको आज रात बारह बजे वहाँ पर पूरा डिटेल मिल जाएगा कि कौन सी प्रोडक्ट परचेज हुई है, कितनी प्रोडक्ट परचेज हुई है, आपके लिंक के थ्रू हुई है या आपके लिंक के थ्रू नहीं हुई है। क्योंकि अमेजन का एक रूल है कि अगर आपके लिंक से कोई बंदा उनकी वेबसाइट पर जाता है, चाहे वो प्रोडक्ट खरीदे ना खरीदे, लेकिन 24 घंटे के अंदर में कोई और प्रोडक्ट भी अमेजन से खरीदता है तो उसका भी कमीशन आपको ही मिलता है। तो ऐसा बहुत बार होता है कि आपके लिंक से बंदे तो जाते तो है, लेकिन वो प्रोडक्ट उनको अच्छा नहीं लगती है, कोई और प्रोडक्ट अच्छी लग जाती है तो वो और प्रोडक्ट खरीद लेते हैं, उसका भी आपको कमीशन, पूरा कमीशन आ जाता है। तो ये बहुत अच्छी बात है अमेजन की। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं पर डे का समरी, फ़ी वगैरह। बाउंटीज एक प्रोग्राम होता है जिसके थ्रू अगर आप ऑडिबल, अमेजन ऑडिबल या अमेजन प्राइम वगैरह प्रोडक्ट्स का सेल करवाते हैं तो आपको बाउंटी मिलता है। वो फिक्स अमाउंट है, टू हंड्रेड या फाइव हंड्रेड वेरी करता रहता है। तो वो सारी चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। सो दोस्तों फाइनली हम उस पेज पर आ गए हैं जिस पेज का आपको बेसब्री से इंतजार था। इस पेज में मैंने अपनी अर्निंग रिपोर्ट शो की है। ये अर्निंग रिपोर्ट है जून मंथ की। तो एक मंथ का इतना अर्निंग है, लगभग पाँच हज़ार अर्निंग हुई है। इसमें ये जो येलो लाइन है ये नंबर ऑफ ऑर्डर्स दिखाता है, red line number of clicks दिखाता है, और जो ये ग्रीन जो ग्राफ आपको दिख रहा है ये कितना अमाउंट का परचेज हुआ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थर्टीन थाउजेंड वन सिक्सटी क्लिक्स हुए, ऑर्डर वन फिफ्टी थ्री हुआ, वन थर्टी सेवन आइटम शिफ्ट हुआ और उसमें ग्यारह जो आइटम है वो रिटर्न भी हो गया। तो ओवरऑल कमीशन one point one six percent हो जाता है। तो मैंने लगभग एक लाख पाँच हज़ार छः सौ बासठ पॉइंट थर्टी फोर पैसे की जो है ना रेवेन्यू जनरेट करवाया अमेजन के लिए, और उसके बेसिस पर मुझे अर्निंग हुई four thousand nine eighty one five three. और उसका डिटेल रिपोर्ट अगर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पर अर्निंग रिपोर्ट्स आपको दिख जाती है, कौन से प्रोडक्ट परचेज हुए, किस प्रोडक्ट पर आपको कितना कमीशन आया और कौन से प्रोडक्ट पर आपको कोई कमीशन नहीं आया, ये सारे डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ऐसा कुछ इंटरफेस आपको भी देखने को मिलेगा। सो आई होप आपको वीडियो पूरी क्लियर हो गई है और आपको समझ में आ गया होगा कैसे एक अमेजन एसोसिएट अकाउंट क्रिएट किया जाता है, कैसे उससे प्रॉफिट लिंक क्रिएट करके लोगों के साथ शेयर करके काफ़ी अच्छे पैसे कमाए जा सकते हैं। और साथ ही साथ आपने मेरी अर्निंग रिपोर्ट देखी तो आपको विश्वास हो गया होगा कि मैं कुछ भी हवा में बात नहीं कर रहा हूँ, जो मैं चीज़ें कर रहा हूँ मैं वही चीज़ आपको डिस्कस कर रहा हूँ। और अमेजन से रिलेटेड एक और वीडियो मैं बनाऊंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा क्या क्या चीज़ आपको प्रिकॉशन लेने चाहिए ताकि आपका एसोसिएट अकाउंट कभी सस्पेंड ना हो, क्योंकि मैंने पहले भी मेंशन करा है कि अमेजन बहुत क्रिटिकल है अपने रूल्स एंड रेगुलेशन के लिए। अगर कुछ भी चीज़ वायलेट होता है तो कभी भी आपका अकाउंट सस्पेंड हो सकता है, बहुत बार वो वार्निंग भी नहीं देते। तो इस चैनल को आपने अभी तक SCRIBE नहीं किया है तो SCRIBE कर लो ताकि ऐसी ही वीडियो कंटेंट आपको रेगुलरली मिलते रहे। सो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक बाय बाय।